Hello everyone, welcome to Study IQ and आज इस लेक्चर के अंदर हम डिस्कस करेंगे हमारे weekly current affairs. तो लास्ट जो सिक्स डेज़ में हमने डिस्कस किया है Current Affairs में, वो इसके अंदर हम डिस्कस करेंगे। और एक तरह का एक ये आपका एक टेस्ट है, और जिन्होंने ऑलरेडी सिक्स डेज़ जो क्लासेस ली हैं और इसमें अटैम्प्ट करेंगे, और मुझे पता है कि उनके सबसे ज़्यादा मैक्सिमम आंसर उनके ही आएंगे। और इसके अंदर हम third week of July current affair discuss करेंगे। और इसके अलावा भी आपकी मैंने बेस्ट थाउजेंड Current Affair की एक सीरीज़ चलाई हुई है जैन से लेके जून तक के Current Affairs, तो उसमें भी आप जो है डेली क्लासेस लिया करो। और बाकी जब भी एक सेशन होगा तो आपको पहले ही पता लग जाएगा, मैं अपने टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर भी शेयर करता हूँ। और इस वीडियो को लेकर आ रहा हूँ मैं, मेरा नाम है Dr Vipan गोयल। सो आगे बढ़ते हैं, आपको मैं बता दूँ आप मुझे इन डिफरेंट सोशल मीडिया के ऊपर फॉलो कर सकते हैं, Instagram, Telegram, Twitter, Gmail ID and Facebook के लिंक के साथ। एंड इस यहाँ पे आपके जो है प्रॉपर तरीके से लेक्चर शेयर किए जाते हैं Dr Vipan गोयल के नाम से। टेलीग्राम ग्रुप डाउनलोड कर लीजिए। और जो है मेरे दो कोर्सेज आते हैं, जीएस कोर्स और जनरल अवेयरनेस का टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स। इसके अंदर हम एमसीक्यू डिस्कस करेंगे और इसके अंदर हमने सारी की सारी थियरी डिस्कस की हुई है, तो आप परचेज कर सकते हैं और आप घर बैठे अपनी तैयारी कर सकते हैं। और इसको कोर्स को परचेज करने की जो लास्ट डेट है वो ट्वेंटिएथ ऑफ जुलाई है, और इसके अंदर जो भी आपको प्रॉपर तरीके से डिस्काउंट भी मिलेगा। तो इसमें आप V I P five hundred coupon use करोगे तो आपको डिस्काउंट मिलेगा, और इसके अंदर भी आपको जो भी डिस्काउंट प्रॉपर तरीके से मिलता है वो मिलेगा। और आपको करेंगे क्या, Study IQ ऐप डाउनलोड करेंगे, होम पेज नजर आएगा। होम पेज में यहाँ पे बेस्ट सेलिंग कोर्स नजर आएगा, यहाँ पे लिखा होगा view all. So view all जैसी करेंगे आपको जीएस कोर्स नजर आ जाएगा और टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स भी नजर आ जाएगा। तो परचेज कर सकते हैं अपने प्रेपरेशन के लिए, ठीक है। <clears throat> तो देखिए जी, आज पहला क्वेश्चन क्या कहता है, What is the theme of the India Global Week 2020? India Global Week 2020 का विषय क्या था? इनका विषय क्या था? That is be the revival India and a better new world. Be the revival India and the better new world. और ये एक जो है एक flagship इवेंट था जो India Inc and India Inc जो आपका लंदन बेस्ड मीडिया हाउस है, लंदन बेस्ड मीडिया हाउस है, इन्होंने जो है ये स्टार्ट किया था। लंदन बेस्ड मीडिया हाउस इन्होंने ये स्टार्ट किया था, ये चीज़ ध्यान रखिए। और ये जो है इस जो इंडिया ग्लोबल वीक था और इसके अंदर जो है हमने हंड्रेड बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट करी, किसकी? पंडित रविशंकर जी की, जो सितार प्लेयर थे, गिटार सितार प्लेयर थे, हमारे ग्रेट म्यूजिशियन थे इंडिया के, पंडित रविशंकर जी की। Answer is be the revival India and a better new world. Which has become the first Arab country to send a probe to Mars? Hope probe. Hope probe जो है मार्स मिशन है, किस देश का मिशन है? ये है यूएई का, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स का, यूएई का, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, संयुक्त संयुक्त अरब अमीरात का ये जो है मिशन है, पहला मिशन है, पहली अरब कंट्री बनी है जो मार्स के ऊपर जाएगी, मंगल ग्रह के ऊपर जाएगी। अब बात यह है कि यूएई के कौन से पर्सन हैं जिन्होंने पहली बार पहले अमेरिकी बने हैं जो जिसने ट्रैवल किया इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन। इनका नाम क्या है? इनका नाम है हज़ा अल मंसूरी। आपने आंसर देना है हज़ा अल मंसूरी, आप कोशिश करो कि इसके आंसर देने की, ठीक है। और यूएई की कैपिटल का क्या नाम है? यूएई की कैपिटल है अबू धाबी।
अबू धाबी। और यूएई के प्रेसिडेंट का नाम है खलीफा बिन जायद अल नाहयान। पीएम का नाम है मोहम्मद बिन राशिद अल मकतूम, ये है प्राइम मिनिस्टर का नाम। और करेंसी क्या है यूएई की? UAE dirham, dirham is the currency, this is important, ठीक है। तो ये है यूएई के बारे में। नेक्स्ट है the ministry of skilled development and entrepreneurship has launched which digital portal to help skilled people find sustainable livelihood opportunities. कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय ने कुशल आजीवी आजीविका के अवसरों को खोजने में कुशल लोगों की मदद करने के लिए कौन सा डिजिटल पोर्टल लॉन्च किया है? ये पोर्टल का नाम क्या है? That is Aseem. Aseem is the portal name. अब असीम की फुल फॉर्म है that is Atmanirbhar skilled Atmanirbhar skilled employ employer mapping. दोबारा रिपीट कर रहा हूं, Atmanirbhar skilled employ employer mapping, this is the Aseem portal, ठीक है। और अगर आपसे पूछा जाए जो आपके मिनिस्टर कौन है, चलो आप मुझे कमेंट आप कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए कि एमएसएमईज के मिनिस्टर कौन है, ठीक है। आप अपने उसमें कॉपी में लिख सकते हैं एमएसएमईज के मिनिस्टर, यहाँ पे कमेंट सेक्शन में आपको बताना है। तो असीम पोर्टल है, तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी? A option, Aseem. Which country will host the Asia Cricket Cup in the June 2021? जून 2021 में एशिया क्रिकेट कप की मेजबानी करने वाला कौन सा देश होगा? तो ये आपको पिक्चर देखा होगा, नेशनल फ्लैग है ये, और किनका है? श्रीलंका का। तो श्रीलंका जो है एशिया क्रिकेट कप जो है जून 2021 में होस्ट करेगी। और बात करते हैं जी हमारे श्रीलंका के बारे में। श्रीलंका की दो कैपिटल्स हैं, जय जय वर्धनेपुरा, जयवर्धनेपुरा कोटा, ये आपकी लेजिस्लेटिव लेजिस्लेटिव कैपिटल है, और एग्जीक्यूटिव कैपिटल है कोलंबो। ध्यान रखना दो कैपिटल है, जयवर्धने कोटा और जो है आपकी कोलंबो। और श्रीलंका के प्रेसिडेंट का नाम क्या है? That is Gotabaya Rajapaksa, Gotabaya Rajapaksa. और प्राइम मिनिस्टर का Mahinda Rajapaksa, Mahinda Rajapaksa. This is important. Answer is D option, Sri Lanka. Nadaun police station of Hamirpur district of which state has been ranked as one of the best police station of the country? किस राज्य के हमीरपुर जिले के नादौन पुलिस थाने का के देश को देश के सर्वश्रेष्ठ थानों में से एक चुना गया है, सबसे ज़्यादा उत्तम चुना गया है, ये है that is Himachal Pradesh. Answer इसमें क्या बनेगा? B option, Himachal Pradesh is the correct answer. Himachal Pradesh के जो सीएम है उनका नाम क्या है? जयराम ठाकुर है। और गवर्नर का नाम है that is Bandaru Dattatreya, Bandaru Dattatreya. तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका? B option, Himachal Pradesh. Nepal's cable TV operation have switch off signals for all the Indian news channel except which channel? Nepal के केबल ऑपरेटर ने किस न्यूज़ चैनल को छोड़कर सभी भारतीय न्यूज़ चैनल पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो ये कौन सा सिर्फ चैनल चल रहा था नेपाल के अंदर? Doordarshan. Answer is A option. अब दूरदर्शन के जो हेडक्वार्टर हैं वो न्यू दिल्ली के अंदर हैं और जो नेपाल है, नेपाल की कैपिटल है काठमांडू। काठमांडू जो हेडक्वार्टर है सार्क के हेडक्वार्टर हैं, South Association for Regional Cooperation. Nepal के जो प्रेसिडेंट हैं इनका नाम है Bidya Devi Bhandari. Bidya Devi Bhandari is the president of Nepal. और प्राइम मिनिस्टर है that is Khadga Prasad Sharma. Khadga Prasad Sharma, this is ध्यान रखना very important, Khadga Prasad Sharma. Next चलते हैं जी अगला। Who is the author of the book His Holiness the 14th Dalai Lama an Illustrated Biography? His Holiness, uh, His Holiness the 14th Dalai Lama an Illustrated Biography पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो इनके लेखक हैं तेंजिन गयचे तेथोंग। तो answer is A option, Tenzin Geyche Tethong is the writer. और ये बुक जो है किसने पब्लिश करी है? रोली बुक्स ने। ये बुक किसने पब्लिश करी है? रोली बुक्स ने। This is important, answer is A option. Indian Space Research Organisation will launch Amazonia one satellite of which country? भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने किस राज्य के अमेजोनिया वन उपग्रह को लॉन्च करेगा? तो ये उपग्रह लॉन्च करेगा कौन सा? ब्राजील के उपग्रह को ये लॉन्च करेगा, अमेजोनिया वन को लॉन्च करेगा। अब हम बात करते हैं कि जो इसरो है, इसरो के हेडक्वार्टर्स कहाँ पे हैं? बेंगलुरु के अंदर हैं। और इनके प्रेसिडेंट का नाम जो है, चेयरपर्सन का नाम है के सिवान है। और ये जो है बनेगा, ये इसरो बना कब था? 1969 में बना था। और अब बात करते हैं हम ब्राज़ील की, तो ब्राज़ील के जो प्रेसिडेंट हैं इनका नाम है जायर बोल्सोनारा, जायर बोल्सोनारा, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिए। और Brazilian real is the currency, Brazilian real is the currency of Brazil. Answer is B option. Who has been named as a new officiating president of Hockey India? Hockey India के कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में किसे नामित किया गया है? तो ये नामित किया गया है ज्ञानेंद्रो निंगोबोम को। ज्ञानेंद्रो निंगोबम को जो है अपॉइंट किया गया है। और ये कहाँ से हैं? ये हैं मणिपुर से, ध्यान रखना मणिपुर से, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, और मणिपुर से। और अगर मैं बात करूं हॉकी इंडिया की, हॉकी इंडिया बना कब था? 2009 में बना था और इसके headquarter is in New Delhi. और अगर मैं बात करता हूं इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन की, तो उसके हेडक्वार्टर हैं लॉसेन, स्विट्जरलैंड के अंदर। और मणिपुर के अंदर जो है एक लेक है जिसे हम कहते हैं लोकतक लेक, जहाँ पे हमारा जो फ्लोटिंग नेशनल पार्क है जिसे हम कहते हैं Keibul Lamjao national park, Keibul Lamjao national park. Answer is B option, Gyanendro Ningombam. Name the Indian teenager who has made the Guinness World Record with 101 leg hops over a roller in a UAE. उस भारतीय किशोर का नाम बताइए जिसने दुबई में एक पैर से 101 बार कूद कर अपना नाम गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज कर लिया है। और इनका नाम है that is Soham Mukherjee. A option क्या बनेगा? राइट आंसर बनेगा। अब यूएई की कैपिटल है दुबई, ठीक है, यूएई की कैपिटल है दुबई एंड करेंसी है अगेन आपका United Arab Emirates dirham, dirham is the currency. Clear, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और यूएई, ठीक है, तो ये चीज़ ध्यान रखिए, आपको आंसर पता लग गया होगा। तो आंसर इसमें बन गया होगा जी आपका। That's it, A option is the correct answer. Yes, A option is the correct answer. अच्छा एक चीज़ बताइए कि uh, जो आपकी मैंने अभी आपको बताया कि यूएई की जो करेंसी है दैट इज़ दिरहम। अच्छा मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए जो हमारी सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा जो महंगी करेंसी है वो किस देश की है, महंगी करेंसी। अच्छा यूएई की कैपिटल दुबई ना होके क्या है, अबू धाबी। ये गलती से निकल गया था, अबू धाबी है, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिए। और मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए कि सबसे जो महंगी करेंसी है वर्ल्ड की वो कौन सी है, ठीक है। चलिए जी आगे, सो ग्यारहवां क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। India has planned to invite which country to join the annual Malabar naval exercise that so far included just Japan and the US. Bharat ने वार्षिक मालाबार नौसैनिक अभ्यास में शामिल होने के लिए किस देश को आमंत्रित किया है और जिससे वो अब तक अब तक वैसे सिर्फ जो है जापान और अमेरिका ही शामिल थे। अभी जो इन्होंने इंक्लूड किया है, इस इन्होंने जो मतलब बुलाया है कि आप हमारे इस एक्सरसाइज में आएँ, तो वो है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया को आमंत्रित किया गया है। तो answer is B option, B option is the correct answer. और ये जो एक्सरसाइज स्टार्ट हुई थी पहली बार 1992 में स्टार्ट हुई थी और उस टाइम पे सिर्फ यूएस और जापान थे। Answer is B option, Australia, ठीक है, Australia is the correct answer. Bhasan Char island which is in news recently is located in which country? Bhasan Char द्वीप जो है अभी न्यूज़ में था, ये कहाँ पे है, कौन से देश में है? ये है बांग्लादेश के अंदर। और यहाँ पे जो है इस पहले तो इस आइलैंड का दूसरा नाम क्या है, थेंगार, थेंगार चार आइलैंड भी इसको कहते हैं, ठीक है। और इस आइलैंड के अंदर जो है रोहिंग्या रिफ्यूजीज़ जो हैं उन्होंने बांग्लादेश के अंदर जो है कैंप बना लिए थे, तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, ये आपको पता होना चाहिए। Bangladesh is the correct answer. According to the WMO, the average global temperature could rise by dash degree to in the next five year. WMO विश्व मौसम विज्ञान संगठन के अनुसार अगले पाँच वर्षों में औसत वैश्विक तापमान कितने डिग्री सेल्सियस तक बढ़ सकता है? तो वो बढ़ सकता है 1.5 डिग्री सेल्सियस, 1.5 डिग्री सेल्सियस। तो answer is B option, 1.5 degree Celsius. World meteorological organisation की अगर हम बात करते हैं तो इसके हेडक्वार्टर जिनेवा के अंदर है, स्विट्जरलैंड के अंदर। और इनके जो प्रेसिडेंट का नाम है एड्रियन, एड्रियन जो जर्मनी से हैं, और सेक्रेटरी जनरल का नाम है पेट्री, पेट्री तालास, पेट्री तालास जो फिनलैंड से हैं। और इंटर जो इंडियन मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन की अगर मैं बात करता हूं तो वो हमारे कहाँ पे हेडक्वार्टर हैं, न्यू दिल्ली के अंदर। और इंडियन मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन जो आती है वो अर्थ साइंसेज की मिनिस्ट्री के अंदर आती है। और अर्थ साइंसेज के मिनिस्टर कौन है, डॉक्टर हर्षवर्धन हैं, जो हमारे साइंस एंड टेक के भी मिनिस्टर हैं। Answer is B option. The first state e Lok Adalat of India was conducted successfully by high court of which state? Bharat की पहली राज्य स्तरीय ई लोक अदालत की शुरुआत किस राज्य ने, किस राज्य की हाई कोर्ट ने करी? तो ये करी जी छत्तीसगढ़ ने। Answer is C option, Chhattisgarh ने ये स्टार्ट करी। अब छत्तीसगढ़ की अगर हम बात करते हैं तो छत्तीसगढ़ की कैपिटल क्या है, रायपुर है, रायपुर। और सीएम हैं भूपेश पटेल, भूपेश बघेल। और इनके जो गवर्नर हैं that is Anusuiya Uikey, Anusuiya Uikey. Answer is C option, Chhattisgarh e Lok Adalat.
Google has announced the investment of how much billion dollar into the India over the next five to seven year through the Google uh, through the Google for India Digitization Fund. Google ने घोषणा की है कि वो भारत में Google for India digitalisation fund के तहत कितने अरब डॉलर का निवेश करेगा। तो वो यहाँ पे करेगा 10 बिलियन डॉलर का, 10 बिलियन डॉलर का जो है निवेश करेगा। अब गूगल की बात करते हैं तो गूगल के सीईओ का नाम क्या है? सुंदर पिचाई है। और गूगल के हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? कैलिफोर्निया के अंदर। फेसबुक के भी हेडक्वार्टर वहीं पे हैं। अभी क्लाउड रीजन बनाया था गूगल ने, तो गूगल का जो क्लाउड रीजन है पहला पहला सुपीरियर नंबर पे आता है मुंबई का और दूसरे बात है दिल्ली का। अभी दिल्ली की बात आई थी, दिल्ली जो है दूसरा जो है क्लाउड रीजन बन चुका है मुंबई के बाद। और इन्होंने एक लॉन्च किया था एक दैट इज़ डिजी पिवोट, ठीक है, डीजी पाइवोट। तो ये जो है ये क्या है, व्हाट इज़ दिस, ये क्या है? ये गूगल ने लॉन्च किया, ये भी गूगल ने लॉन्च किया है। एक्चुअली जो टैंगी है ये तो है एक वीडियो ऐप है, ठीक है, ये ऐप है जो गूगल ने लॉन्च कर दिया कि शॉर्ट वीडियो मेकिंग ऐप है। और डीजी डीजी पाइवोट जो है ये क्या है, स्किल प्रोग्राम के लिए, स्किल प्रोग्राम के लिए जो स्पेशली डिज़ाइन किया गया है विमेंस के लिए, ताकि वो अपना कॉर्पोरेट सेक्टर के अंदर जो अगर अच्छा करना चाहते हैं, अपना करियर बनाना चाहते हैं, तो इस इस पोर्टल के थ्रू, इस प्रोग्राम के थ्रू आगे बढ़ सकते हैं। और टैंगी जो है ऐप है, वीडियो मेकिंग ऐप है। Answer is Google. Which state has started the Roko Toko campaign for those who do not wear mask? किस राज्य ने मास्क नहीं पहनने वालों के लिए रोको टोको अभियान शुरू किया है? तो ये शुरू किया है किसने? मध्य प्रदेश ने। आंसर इसमें क्या बनेगा? D option, Madhya Pradesh is the correct answer. Madhya Pradesh की बात करते हैं तो सीएम का नाम क्या है? शिवराज सिंह चौहान। शिवराज सिंह चौहान इनका नाम है और इनकी कैपिटल है भोपाल। लालजी टंडन जो हैं इनके गवर्नर हैं। अभी रिसेंटली जो मध्य प्रदेश न्यूज़ में रहा था फॉर, जैसे कि अगर आपको याद होगा, सबसे बड़ा लार्जेस्ट कंट्रीब्यूटर बना किसका? वीट का, गेहूं का, आफ्टर द आफ्टर द पंजाब। अगर हम सेंटर की बात करते हैं, सेंटर को पूल करने के लिए सबसे बड़ा कंट्रीब्यूटर कौन बना? मध्य प्रदेश बना। दिस इज इंपॉर्टेंट, ठीक है। और अगर हम बात करते हैं अभी एक unified driving licence, unified driving licence की बात करी गई थी, तो दूसरी स्टेट बनी थी हमारी जो आपकी the first state to unified driving licence, जो फर्स्ट स्टेट थी वो थी यूपी और दूसरी थी एमपी, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और एमपी पहली स्टेट है जिन्होंने यूनिफाइड व्हीकल रजिस्ट्रेशन की बात करी थी। यूनिफाइड व्हीकल रजिस्ट्रेशन की बात आई तो एमपी नंबर वन पे आएगा। अगर यूनिफाइड ड्राइविंग लाइसेंस की बात करेगी तो एमपी दूसरे नंबर पे है। और इन्होंने एक स्टार्ट किया था जीवन शक्ति योजना, एक स्कीम थी जीवन शक्ति योजना, जिसमें जो अर्बन एरियाज़ के अंदर विमेन हैं वो अपने घर पे बैठ के जो है पैसा कमा सकती हैं मास्क बना के, जो कोविड नाइन्टीन से बच के बचने के लिए। और एक मास्क की कीमत जो होगी ग्यारह रुपये देखने को मिलेगी। और इन्होंने मध्य प्रदेश ने अभी एक कोविड नाइन्टीन योद्धा कल्याण योजना भी स्टार्ट करी, कोविड नाइन्टीन योद्धा कल्याण योजना। और इसमें क्या था, आंगनवाड़ी वर्कर्स अगर उनको कुछ प्रॉपर मतलब उनको कुछ भी दिक्कत होती है तो उनके लिए एक इंश्योरेंस प्रोवाइड करी जाएगी, जिसमें हर एक आंगनवाड़ी वर्कर के लिए पचास लाख रुपए का इंश्योरेंस कवर किया जाएगा। अभी recently national water national water conference भी देखने को मिली और वो कहाँ पे, भोपाल के अंदर। This is again important. तो ये इतने सारे फैक्ट्स इंपॉर्टेंट हैं मध्य प्रदेश के लिए। Answer is D. We who among the following has bagged the Dada Saheb Phalke Award for a short documentary Chi Lupo? हाल ही में किनको उनकी शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री छी लुपो के लिए दादा साहेब फाल्के पुरस्कार बीस बीस दिया गया? तो इनका नाम क्या है? Tejang D Thongdok. Tejang Kezang it's Kezang D Thongdok. Answer is B option is the correct answer. अगर हम बात करते हैं यहाँ पे आ, कुछ नाम जो है आपके यहाँ पे लिखे गए हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक क्वेश्चन है इन, इनके साथ रिलेट करते, outstanding achievement award 2020 online film festival by British Film Institute, ये अवार्ड किसको मिला है? ये मिला था अवार्ड आदिल हुसैन को। आदिल हुसैन कहाँ से बिलोंग करते हैं? ये आपके असम से बिलोंग करते हैं। रिचर्ड डॉकिन अवार्ड किसको मिला है अभी? जावेद अख्तर जी को। और जावेद अख्तर ये अकेले एकमात्र भारतीय बने हैं जिनको ये अवार्ड मिला है। Peace prize of the German book trade ये मिला है अमर्त्य सेन जी को, जिनको पहली बार हमारा इंडिया का नोबेल प्राइज भी मिला था इकोनॉमिक्स फील्ड के अंदर, वेलफेयर इकोनॉमिक्स में इन्होंने काम किया था, तो पीस प्राइज भी इनको मिला है अमर्त्य सेन जी को, ये याद रखिए। Which has become the first nation to complete clinical trial of the COVID-19 vaccine on human and the result have proven the medication effectiveness. COVID-19 vaccine का मानव पर सफलतापूर्वक क्लिनिकल परीक्षण करने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बना है? तो ये कौन सा देश बना है? रशिया। रशिया ने बोला है कि हमने पहला ह्यूमन जो ट्रायल है वो कर लिया है, ठीक है। रशिया की कैपिटल की बात करें तो रशिया की जो कैपिटल है वो है मॉस्को। रशिया की कैपिटल है मॉस्को और करेंसी क्या है? रूबल। और इसमें व्लादिमीर पुतिन जो हैं इनके राष्ट्रपति हैं, 2036 तक वो चुने गए हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके अंदर जो यूराल माउंटेन्स है, कहाँ पे? रशिया के अंदर। रशिया के अंदर यूराल माउंटेन्स हैं, ग्यारह टाइम जोन देखने को आपको मिलते हैं। लेक बेकाल, मैंने आपको पहले भी बताया था, लेक बेकाल है यहाँ पे साइबेरिया के अंदर, जो सबसे ज़्यादा डीपेस्ट वाटर लेक है, सबसे ज़्यादा डीपेस्ट वाटर लेक है। और लार्जेस्ट एरिया में अगर मैं बोलूँ, लार्जेस्ट एरिया के अंदर, एरिया के अंदर लार्जेस्ट जो कंट्री है वो भी क्या है? रशिया है। This is important. और वर्ल्ड का सबसे लॉन्गेस्ट रेलवे लाइन जो है यहाँ पे है, that is Trans Siberian railway. Trans Siberian railway, this is important again, ठीक है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? C option is the correct answer. WHO has set up an independent panel to review its handling of the COVID-19 pandemic. The panel will be co-chaired by WHO ने अभी महामारी से निपटने के लिए एक स्वतंत्र पैनल का गठन किया है और इस पैनल की जो अध्यक्षता होगी वो किसके द्वारा की जाएगी इनमें से, तो वो करी जाएगी Helen Clark and Ellen Johnson Sirleaf. तो आंसर इसमें क्या बनेगा? डी ऑप्शन, हेलन क्लार्क और Ellen Johnson Sirleaf. Answer is D option is the correct answer. और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो जिनेवा इसके हेडक्वार्टर हैं।
सात अप्रैल 1948 को ये बना था और इनके जो चेयरपर्सन है वो है doctor Tedros. Doctor Tedros is a chairperson. तो answer is D option, Helen Clark and Ellen Johnson Sirleaf. The Indian Railway has operated its first ever special parcel train to Bangladesh, transporting which product from the Andhra Pradesh Guntur. भारतीय रेलवे ने आंध्र प्रदेश के गुंटूर से किस उत्पाद के परिवहन के लिए बांग्लादेश में अपनी पहली विशेष पार्सल ट्रेन स्टार्ट करी? तो ये किस चीज़ को एक्सपोर्ट करेगा? ड्राई चिलीज को। आंसर इज बी ऑप्शन, सूखी मिर्ची। अगर हम सूखी मिर्ची के ऊपर बात करते हैं तो चिली फेस्टिवल होता है एक, चिली फेस्टिवल, और ये कहाँ पे होता है? कासरावाड़ के अंदर। कासरावाड़ कहाँ पे है? ये मध्य प्रदेश के अंदर, यहाँ पे देखने को आपको मिलता है। बांग्लादेश के साथ जो है हमारी दो ट्रेन इंपॉर्टेंट है, मैत्री एक्सप्रेस, मैत्री एक्सप्रेस और बंधन एक्सप्रेस। ये दो ट्रेन हैं जो हमारी इंडिया और बांग्लादेश के साथ ज्वाइन रहती हैं। बांग्लादेश की बात करते हैं तो बांग्लादेश की कैपिटल है ढाका, करेंसी है टका और बांग्लादेश के प्राइम मिनिस्टर हैं शेख हसीना, प्रेसिडेंट का नाम है मोहम्मद अब्दुल हामिद, मोहम्मद अब्दुल हामिद। तो answer is B option, dry chilli is the correct answer. Iran has dropped which country from a railway project linking with the Chabahar port to the Zahedan city? कि ईरान ने किस देश को चाबहार रेल परियोजना से बाहर कर दिया है? तो वो कर दिया है किसको? इंडिया को। आंसर इज बी ऑप्शन. और ईरान के अंदर जो चाबहार पोर्ट है इसके अंदर जो है इंडिया का बहुत बड़ा हाथ था। और एक पोर्ट है आपको यहाँ पे जो ईरान और चाबहार पोर्ट जुड़ते हैं ना, मतलब यहाँ पे एक गल्फ ऑफ ओमान भी है, ये ध्यान रखना, गल्फ ऑफ ओमान के अंदर है चाबहार पोर्ट। और एक पोर्ट याद करो ग्वादर पोर्ट, ग्वादर पोर्ट कहाँ पे है? पाकिस्तान के अंदर। ये चीज़ ध्यान रखनी है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? B option. और अगर हम बात करते हैं ईरान की, तो ईरान की जो that is capital है वो है तेहरान, करेंसी है ईरानियन रियल, जिसे अभी एक करेंसी से चेंज किया गया था तोमन। So one toman is equal to ten thousand riyal, ten thousand riyal, ये चीज़ ध्यान रखिए। और एक चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि ईरान ने अभी एक फर्स्ट मिलिट्री सैटेलाइट जो है अपनी छोड़ी थी, उनका नाम है Noor. Noor is the first satellite जो आपके ईरान ने छोड़ी थी। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? A option is the, B option is the correct answer, India. Which IIT institution has developed the smartphone operated handy ultraviolet disinfection helper Shuddh to make the room COVID free? हाल ही में आईआईटी संस्थान ने शुद्ध स्मार्टफोन संचालित हैंडी अल्ट्रावायलेट डिसइंफेक्शन हेल्पर नाम का एक सैनिटाइजिंग उत्पाद तैयार किया है। ये कौन से आईआईटी ने तैयार किया है? ये तैयार किया है आईआईटी कानपुर ने। Answer is D option, IIT Kanpur ने तैयार किया है शुद्ध, ताकि आपका जो रूम है प्रॉपर तरीके से कोविड फ्री रहे। तो अभी आपको मैं बताता हूँ कि कुछ आपके आईआईटी न्यूज़ में रहे थे तो आप बताएंगे। पहला है whose which IIT sign the MOU to develop farmer friendly tech. ये किस आईआईटी ने साइन किया था? तो ये आईआईटी मंडी ने साइन किया था, आईआईटी मंडी ने। कोविड वीप जो है ये डेवलप किसके द्वारा किया गया था? आईआईटी हैदराबाद द्वारा, IIT Hyderabad.
और कौन सा आईआईटी ने कोलैबोरेट किया वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के साथ ताकि प्रॉपर तरीके से हम एफिशिएंट और इफेक्टिवनेस फूड सिक्योरिटी प्रोग्राम जारी कर सकें? तो ये आईआईटी दिल्ली ने किया है वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के साथ। पहला रैंक जो है इंडियन, पहला rank in national institute ranking framework list के अंदर कौन से IIT national framework in list के अंदर IIT Madras, IIT Madras important. Artificial intelligence based kit for COVID nineteen by किसके द्वारा बनाई गई है? अगेन आईआईटी हैदराबाद के साथ। और आईआईटी हैदराबाद ने कोविड नाइन कोविड वी भी डेवलप किया था। Anti microbial multi layer face mask by, ये एक एंटी माइक्रोबियल जो है मल्टी लेयर फेस मास्क किसने बनाया? IIT BHU, Banaras Hindu university. तो ये सारे फैक्ट्स आपको क्लियर होने चाहिए, ये आईआईटीज न्यूज़ में थे। Who has been named as the recipient of 2020 Von Karman Award of the International Academy of Astronautics? International Academy of Astronautics की ओर से 2020 के वॉन कर्मन पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो ये सम्मानित किया गया कैलाश वादिवु सिवान, कैलाश वादिवु सेवान। तो answer is B option is the correct answer, Kailash Vadivu Sivan. और जिन जिनका नाम है के सिवान, ये कौन है वैसे? मैंने आपको बताया था अभी, इसरो के क्या हैं ये प्रेसिडेंट हैं, इसरो के चेयरपर्सन हैं। इसरो बना था 1969 को, ये ध्यान रखिए। और अगर मैं बात करूं जी सतीश रेड्डी, ये कौन है? ये डीआरडीओ के चेयरपर्सन है, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन के चेयरपर्सन है, जिनके हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली के अंदर हैं। और इसरो के हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? बेंगलुरु कर्नाटक के अंदर हैं। बेंगलुरु को स्पेस सिटी भी हम कहते हैं। Answer is B. Who has been appointed as the interim chief executive officer of BCCI? BCCI के अंतरिम प्रमुख कार्यकारी अधिकारी सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है हेमांग अमीन को। हेमांग अमीन को जो है अपॉइंट किया गया है। Answer is D option. और बीसीसीआई के जो हेडक्वार्टर हैं वानखेड़े स्टेडियम मुंबई के अंदर हैं। और एक चीज़ और आपको मैं बता दूं, सौरव गांगुली जो हैं वो आपके प्रेसिडेंट हैं, किसके? बीसीसीआई बोर्ड के। अब आपको कुछ सीईओज का नाम बताना है। Who is the CEO of FSSAI, that is Food Safety and Standard Authority of India. अभी न्यूज़ में था, तो इनका नाम है अरुण सिंघल। ये मैंने आपको बताए थे, अगर आपको याद हो ना, डेली क्लासेस में मैं बताता हूँ ऐसी चीज़ें। तो ये है अरुण सिंघल। बाफ्टा चेयरपर्सन कौन है? British Academy of Film and Film and Television Arts के चेयरपर्सन कौन है? That is Krishnendu Krishnendu Majumdar, Krishnendu Majumdar. तो answer is Krishnendu Majumdar. This is important again. CII president, Confederation of Indian president कौन है? Uday Kotak, Uday Kotak ji. This is again important. Twitter के चेयरपर्सन कौन है? Patrick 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 Pichette, Patrick Pichette, this is the Twitter's chairman. तो ये सारे इंपॉर्टेंट हैं जी आपके, जो सीईओ ऑप्शन मतलब न्यूज़ में थे, इंपॉर्टेंट हैं।
Which country has publicly called on China to comply with the 200, uh, 2016 arbitral ruling which had ruled that China has no historic right over the waters of the South China Sea? किस देश ने सार्वजनिक रूप से चीन को 2016 के मध्यस्थ फैसले का पालन करने के लिए कहा है और इस फैसले में कहा गया है कि दक्षिण चीन सागर के पानी पर चीन का कोई भी ऐतिहासिक अधिकार नहीं है, मतलब कोई भी हिस्टोरिक राइट नहीं है। तो कौन सी है ये कंट्री? That is Philippines. तो आंसर इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा, Philippines. Philippines Manila is the capital और मनीला के अंदर जो है, और मनीला जो है, मनीला के हेडक्वार्टर कहाँ, मनीला किसके हेडक्वार्टर है? एडीबी बैंक के, एशियन डेवलपमेंट बैंक के। एशियन डेवलपमेंट बैंक में सबसे ज़्यादा योगदान किसका है? जापान का योगदान है। This is important question, ठीक है। और फिलीपींस की करेंसी का नाम है पैसो। तो फिलीपींस ने बोला है कि साउथ चाइना के सी के ऊपर कोई भी अधिकार नहीं है चाइना का। अब इसके साथ रिलेटेड क्वेश्चन मैंने आपको पहले भी करवाए थे। Which island are the subject of overlapping claims by China, Vietnam and Taiwan? South China Sea के अंदर जो है एक आइलैंड है जिसके ऊपर क्लेम करता है चाइना भी, वियतनाम भी और ताइवान भी। उनका नाम क्या है? That is Paracel island. Paracel island. Which country makes the largest claim in the South China Sea within a dash line map published by the its Kuomintang government in 1947? कौन सा देश कहता है कि साउथ चाइना सी के अंदर उसका सबसे बड़ा क्लेम है? अगेन ये कौन बताएगा? चाइना। और लाइन का नाम क्या है? Nine dash line, nine dash line. तो आंसर इसमें आपके सामने है। Next, India and China held the fourth round of corps commander talk at which border personnel meeting point? Bharat और चीन के बीच में कॉर्प्स कमांडर स्तर की चौथी वार्ता किस बॉर्डर पर्सनल मीटिंग पॉइंट पर आयोजित की गई थी? ये कहाँ पे आयोजित की गई थी? क्योंकि अभी गलवान वैली के अंदर बड़ा इशू चल रहा था, तो ये फोर्थ राउंड जो हुई थी ये हुई थी चुशूल के अंदर। तो answer is C option, Chushul के अंदर ये देखने को आपको मिला था, ठीक है। This is important question, Chushul. और अगेन मैं आपको ये पासिस के बारे में बताऊंगा, जैसे किबिथू है, ये कहाँ पे है? अरुणाचल प्रदेश के अंदर है, किबिथू पास अरुणाचल प्रदेश के अंदर। बमला पास अगेन अरुणाचल प्रदेश के अंदर, तवांग के अंदर, तवांग इन अरुणाचल प्रदेश। नाथुला पास जो है वो सिक्किम के अंदर है, जहां पे इंडिया और चाइना जुड़ते हैं, और सिक्किम हमारे देश की पहली ऑर्गेनिक स्टेट है। Answer is C option. Next, Tangam, it's called Tangams are a little known community within the larger Adi tribe of which state? Tangam जो है किस राज्य की बड़ी आदि जनजाति के भीतर एक अल्पज्ञात समुदाय है? तो ये कहाँ पे सम, कौन सी स्टेट का समुदाय है? Arunachal Pradesh is the correct answer, D option is the correct answer. यानी तंगम जो है ये एक छोटा समुदाय है, किसके बीच में? आदि ट्राइब, जो कौन सी स्टेट की है? Arunachal Pradesh. Answer is D. अब मैं आपको बताऊंगा कि कुछ आपके जो ऑप्शन में थे, जैसे सिक्किम है, नागालैंड है, असम है, अरुणाचल प्रदेश है, यहाँ पे कौन से ट्राइब्स हैं, इंपॉर्टेंट हैं।
लिम्बू ट्राइब सिक्किम, चेत्री, गुरुंग, शेरपा, तो दीज इन सिक्किम। वैसे यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट है ना, Limbu is important, Sherpa is important. Nagaland, ये नागालैंड में सारे इंपॉर्टेंट है, कुकी, फ्योम, ओ, जिलांग, तो कुकी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। असम, बोडो, कार्बी, कुकी, मिशिंग, तो मिशिंग ट्राइब यहाँ पे बड़ी बड़ी इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ जाता है। अरुणाचल प्रदेश आदि इंपॉर्टेंट है, नईशी, शेरदुकपेन, मिशमी, तो मिशमी ट्राइब बड़ी बड़ी इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, क्योंकि मिशमी और मिशिंग में कंफ्यूजन हो जाती है। मिशिंग जो है असम की है, अरुणाचल प्रदेश की मिशमी है। आंसर आपके सामने है। Dhanvantari Rath are mobile medical vans of which state? Dhanvantari Rath जो है किस राज्य के मोबाइल मेडिकल वैन है? तो ये है कहाँ की? That is the Gujarat. Answer is C option, Gujarat की ये जो है एक मेडिकल वैन है। अभी मैं आपको बताऊंगा कि कुछ कैंपेन्स जो हैं हमारी स्टार्ट करी गई थी कोरोना के कॉन्टेक्स्ट में, उनके क्वेश्चंस आपको बताने हैं। किल कोरोना कैंपेन जो है स्टार्ट किसने करी थी? ये करी थी मध्य प्रदेश ने। प्रोजेक्ट प्लेटिना ये कौन सी स्टेट का है जो प्लाज्मा थेरेपी के ट्रीटमेंट के लिए है, जो कोरोना वायरस पेशेंट को हेल्प करेगा? प्रोजेक्ट प्लेटिना जो है, प्लेटिना स्टार्ट किया था महाराष्ट्र ने, ध्यान रखिए। हमारा घर हमारा विद्यालय, ये स्कीम जो है स्टार्ट किसने करी थी? अगेन मध्य प्रदेश में। इसमें क्या था कि एक क्लास से आठवीं क्लास तक के बच्चों को घर में बैठ के बिल्कुल पढ़ाई वाला माहौल दिया जाएगा, ऑनलाइन कक्षा होगी इनकी, तो ये भी मध्य प्रदेश में स्टार्ट किया गया था। Who has been appointed as a vice president Asian Development Bank? Asian Development Bank के जो है उपाध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है किसको? अशोक लवासा जी को। Answer is B option, Ashok Lavasa. ठीक है, अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि अभी जो एशियन डेवलपमेंट बैंक जो है आपका न्यूज़ में था, जो आपका 1.5 बिलियन डॉलर जो है इनको प्रोवाइड किया है हमारे इंडिया को फॉर द कोविड नाइन्टीन। कोविड नाइन्टीन के लिए 1.5 बिलियन डॉलर दिया है एडीबी बैंक ने। और एडीबी बैंक जो है वो किसके साथ मिल रहा है? महाराष्ट्र स्टेट के साथ, ताकि वहाँ की रोड डेवलपमेंट को बढ़ा सके। 177, 177 मिलियन डॉलर लोन दी है, प्रोवाइड किया था महाराष्ट्र सरकार को। और इंडिया की इकोनॉमी कॉन्ट्रैक्ट करेगी कितनी? 4% कॉन्ट्रैक्ट करेगी, जो एडीबी ने बताया है 2020-21 के अंदर। 2020-21 के अंदर जो है इतनी इकोनॉमी कॉन्ट्रैक्ट कर जाएगी, ये बताया है किसने? एडीबी ने। तो वाइस प्रेसिडेंट कौन है? अशोक लवासा। आप अपनी कॉपी में लिख लो, चाहे आंसर देने की कोशिश करो, मुंहजबानी मैंने आपको पहले भी बताया था। एडीबी बैंक के जो हैं प्रेसिडेंट का नाम बताइए, एडीबी बैंक के प्रेसिडेंट का नाम मैंने ऑलरेडी आपको बहुत बार बता रखा है, कॉपी में लिखना और आंसर बताना। Union Home Resource Development Ministry has released which guidelines for digital education? केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने डिजिटल शिक्षा के लिए कौन से दिशा निर्देश जारी किए? तो ये दिशा निर्देश का जो शॉर्ट फॉर्म है वो है प्रज्ञता।
तो Pragyata is the correct answer. और प्रज्ञता की एक फुल फॉर्म है जो आठ चीज़ें इसमें निकलती हैं, वो प्रज्ञता है क्या? दैट इज़ प्लान, प्लान करो, रिव्यू करो, अरेंज करो चीज़ को, गाइड करो और टॉक करो, असाइन करो, ट्रैक करो, अप्रिशिएट करो। तो ये है आपकी Pragyata scheme. This is important question, ठीक है। ये है आपके आठ स्टेप, दिस इज इंपॉर्टेंट। एक है टुलिप। सो टुलिप क्या है? The urban, the urban learning internship programme, the urban learning internship programme. ये प्रोग्राम जो है मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी और मिनिस्ट्री ऑफ अर्बन अफेयर्स ने जो है आपको बताया था ये प्रोग्राम। और ये जो है इंटर्नशिप प्रोग्राम है बच्चों के लिए, ministry of HRD, human resource development and ministry of urban affairs ने स्टार्ट किया था। युक्ति टू इनिशिएटिव क्या है? ये क्या है? Young India combating Covid with knowledge, technology and innovation. Young India combating Covid, Covid with knowledge, technology and innovation, ये आपका प्रोग्राम है कोविड से बचने के लिए, कोविड नाइन्टीन से। ध्यान रखिए, Yukti 2.0 initiative. Who has been honoured with the top publicist award in the Global Humanitarian Award 2020? हाल ही में किसे ग्लोबल ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड्स 2020 के लिए आयोजित एक वेबिनार में टॉप पब्लिसिस्ट पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो ये सम्मानित किया गया था किसे? सचिन अवस्थी को जो है ये सम्मानित किया गया था। Option A is the correct answer. Sachin Awasthi, top publicist award in the global humanitarian award 2020। अब यहाँ पे कुछ नाम इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे मैंने लिख दिया, नहीं तो मैं क्वेश्चन बना के करना था। चलो बता देते हैं। Kritika Pandey Commonwealth short story prize for Asia 2020 इनको मिला है। शोभा शेखर जी को medal for, medal of the order of Australia मिला है। रंजीत कुमार को NASA distinguished public service medal भी मिला है। तो ये आपको इंपॉर्टेंट है जी, ये फैक्ट्स इंपॉर्टेंट हैं, ये अवार्ड्स के ऊपर क्वेश्चन आ जाते हैं, नोट डाउन कर लेना। Which among the following has organized its first digital Chaupal to mark its 39th foundation day? निम्नलिखित में से किसे, किसने अपने उनतालीसवें स्थापना दिवस के अवसर पर पहली डिजिटल चौपाल का आयोजन किया? ये किसने किया था? नाबार्ड ने। NABARD is the National Bank for Agriculture and Rural Development. और ये वीडियो कॉन्फ्रेंस थी uh, किसके साथ? फार्मर्स के साथ। और नाबार्ड बैंक जो बना था 1982 में बना था, हेडक्वार्टर इज इन मुंबई और इनके चेयरपर्सन है जी आर चिंतला, जी आर चिंतला। और एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ कि आरबीआई ने अभी रिसेंटली एक जो है payment infrastructure development fund create किया था, payment infrastructure development fund infrastructure के लिए, और कितने करोड़ का? 500 करोड़ का। और एक आरबीआई ने एक पैनल बनाया था ताकि वो कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर जो है आपका प्राइवेट सेक्टर को देखे। प्राइवेट सेक्टर के लिए आरबीआई ने जो है एक पैनल बनाया जिसके चेयरपर्सन कौन थे? पी के मोहंती थे। P K Mohanty was a chairperson. ध्यान रखिए, answer is C, NABARD.
UNICEF India has partnered with FICCI and SEDF to jointly develop which campaign? UNICEF India ने फिकी और एसईडीएफ के साथ संयुक्त रूप से जो है यूनिसेफ के लिए एक अभियान को तैयार करने के लिए समझौता किया है। ये कौन सा है? FICCI is the FICCI is the Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry and SEDF is Socio Economic Development Foundation. Socio Economic Development Foundation, इन्होंने दोनों ने मिलकर जो स्टार्ट किया है that is री इमेजिन। री इमेजिन जो है हैशटैग इन्होंने स्टार्ट किया है, तो answer is A option, reimagine. FICCI, SEDF and UNICEF. This is important question, that is reimagine. Answer is A option. अब कुछ क्वेश्चन आप बताएंगे, किसने यूनिसेफ के साथ मिलकर तैयार करी है रिपोर्ट चाइल्ड लेबर के ऊपर, COVID nineteen and child labour, a time of crisis, a time to act. ये कौन सी ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पे इनके साथ आपने हेल्प करी है? आईएलओ, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलकर काम किया है। लॉस्ट एट होम रिपोर्ट, ये किसने रिपोर्ट तैयार करी है और ये रिपोर्ट प्रेजेंट क्या करती है? Scale and scope of the internal displacement of the children and their families around the world. मतलब जो आपके बच्चे जो है इधर अपनी फैमिली से इधर उधर चले जाते हैं, गायब हो जाते हैं, तो उनके लिए एक रिपोर्ट तैयार करी है अपने घर से छूटने के लिए, तो वो किसने तैयार करी है? अगेन यूनिसेफ ने, United Nation Environment Children's Emergency Fund. Next, dash plus UNICEF, इन्होंने एक हैशटैग चलाया ब्रेक द चेन और वायरस की कड़ी तोड़ो। और ये कौन सी ऑर्गेनाइजेशन, कौन सी कंपनी के साथ? हिंदुस्तान यूनिलीवर के साथ। Hindustan Unilever H U L and UNICEF ने ये हैशटैग यूज़ किया था। और ये इमेजिन जो हमने लास्ट में डिस्कस किया था। यूनिसेफ के हेडक्वार्टर्स कहाँ पे हैं? न्यूयॉर्क के अंदर हैं। This is important. UNICEF इतना न्यूज़ में रहा था। Answer is New York. What is the theme of the World Youth Skill Day 2020? विश्व युवा कौशल दिवस 2020 का विषय क्या है? तो ये है skills for resilient youth. Skills for resilient youth, यानी कि D option is the correct answer. विश्व युवा कौशल दिवस 2020 का विषय ये है, स्किल फॉर रेजिलिएंट यूथ। अब क्वेश्चन आप बताएंगे, कुछ न्यूज़ में थे, जैसे वर्ल्ड यूथ स्किल डे होता कब है? जैसे कि 15 जुलाई को होता है, ठीक है, और नेशनल यूथ डे होता है 12 जनवरी को, स्वामी विवेकानंद जी की बर्थ एनिवर्सरी के ऊपर। और नेशनल यूथ डे का जो थीम था वो था channelising the youth power for nation nation building, यानी कि आपको प्रॉपर तरीके से चैनलाइज करना है यूथ की पावर को ताकि हम नेशन को आगे बढ़ा सकें और डेवलपमेंट कर सकें। Next, which company has announced its partnership with the CBSE to help 1 million teacher conduct classes online by the end of the year? किस कंपनी ने सीबीआई के साथ 1 मिलियन शिक्षकों को वर्ष के अंत तक ऑनलाइन कक्षाएं संचालित करने में मदद करने की घोषणा करी है? तो ये किस कंपनी ने पार्टनरशिप करी है सीबीएसई के साथ ताकि 1 मिलियन टीचर्स को वो क्लासेस प्रोवाइड कर सकें? तो वो करी है इन्होंने गूगल के साथ। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा, Google is the correct answer. और Google California is the headquarter, Sundar Pichai is the chairperson. अब गूगल जो है दो तीन चीज़ों के लिए न्यूज़ में था। गूगल प्लस सीबीएसई मिलके जो है यहाँ पे, सॉरी Which plus CBSE मिलके जो है एक लाइव फिटनेस सेशन स्टार्ट करेंगे स्कूल स्टूडेंट्स के लिए। ये किसके साथ सीबीएसई करेगी? तो ये फिट इंडिया के साथ, फिट इंडिया के साथ मिलके जो है सीबीएसई करेगी लाइव स्टूडेंट जो है फिटनेस के लिए प्रोग्राम। सीबीएसई चेयरपर्सन कौन है? उनका नाम है Manoj Ahuja. Manoj Ahuja is the chairperson of the CBSE. This is important question. और अगर स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री के ऊपर पूछा कि हमारे स्पोर्ट्स मिनिस्टर कौन है, that is Kiren Rijiju. Kiren Rijiju, this is important again. Poba reserve forest is located in which state? Poba reserve reserve forest कहाँ पे है? ये कहाँ पे है? असम के अंदर। This is very important. Assam, C option क्या बनेगा? राइट आंसर बनेगा। असम के अंदर एक मजूली आइलैंड भी है आपका। असम के अंदर जो है काजीरंगा नेशनल पार्क है, मानस नेशनल पार्क है, ओरांग नेशनल पार्क है। These are important national parks in the Assam. तो answer is C option is the correct answer. Brahmaputra river भी यहाँ से क्रॉस करती है, मजूली आइलैंड बनाती है। अब बात यह है कि कुछ आपको रिजर्व्स पता होने चाहिए, आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताओगे। चलो मैं वैसे यहाँ पे चलो आंसर लिख लेते हैं। पके टाइगर रिजर्व, ये मैंने आपको डिस्कस किया था कहाँ पे, अरुणाचल प्रदेश के अंदर है, अरुणाचल प्रदेश। फकीम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये कहाँ पे है? नागालैंड के अंदर है। और नागालैंड एक ऐसी स्टेट है जहाँ पे जो है आपका अफ्सपा यानी कि armed force special purpose special police act जो है लगा दिया गया है दिसंबर तक। इट्स कंचनजंगा नेशनल पार्क ये कहाँ पे है? सिक्किम के अंदर है। और सिक्किम हमारी पहली ऑर्गेनिक स्टेट है। और सिक्किम जो है चाइना के साथ कौन से पास से जुड़ती है? नाथुला पास से। This is again important. ठीक है, तो ये थे आज के लेक्चर के अंदर क्वेश्चन, आपको पता होने चाहिए। और इस लेक्चर की पीडीएफ आपको Dr Vipan गोयल के टेलीग्राम ग्रुप से मिल जाएगी। Dr Vipan गोयल ही सर्च करना है, यहाँ पे sixty two, sixty three student, sixty three thousand student हो चुके हैं। और यहाँ पे जो है आप मुझे डिफरेंट सोशल मीडिया के साथ जुड़ सकते हैं। इंस्टाग्राम के ऊपर मैं काफ़ी एक्टिव रहता हूँ। अगर लेक्चर अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लेना। और प्लस मेरे दो कोर्सेज आते हैं, जन, जनरल अवेयरनेस का टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स और हमारा जीएस कोर्स, दोनों कोर्सेज आप परचेज कर सकते हैं। टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स के अंदर हमने एमसीक्यू डिस्कस किए हैं, polity, history, geography, science, current affair और इकोनॉमिक्स वगैरह सारे डिस्कस किए हैं। और जीएस कोर्स के अंदर जो है मैंने polity, history, geography, science, economics सारा थियरी टॉपिक डिस्कस किए हैं। तो आपको परचेज कैसे करेंगे? Study IQ आप ऐप डाउनलोड करेंगे, होम पेज नजर आएगा, तो उसमें बेस्ट सेलिंग कोर्स में जाओगे तो यहाँ पे व्यू ऑल का एक बटन होगा, उसको क्लिक करोगे तो जीएस कोर्स नजर आ जाएगा और टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स नजर आ जाएगा। तो आप परचेज कर सकते हैं और अपनी प्रिपरेशन को आगे बढ़ा सकते हैं। सो ये आपको इस तरीके से नजर आएगा यहाँ पे व्यू ऑल का। ठीक है, so thank you so much guys, all the very best, good luck, take care.